आज की क्लास में हम लोग स्टार्ट करेंगे बेटा एंजियोस्पर्म्स की डिटेल। क्या स्टार्ट करेंगे? एंजियोस्पर्म्स की डिटेल। तो एंजियोस्पर्म की डिटेल में सबसे पहला वर्ड क्या आता है कि एंजियोस्पर्मिक प्लांट को हम फ्लावरिंग प्लांट्स भी कहते हैं। इनको हम क्या कहते हैं? फ्लावरिंग प्लांट्स। क्यों? क्योंकि ये इकलौते ऐसे प्लांट है जिनके अंदर फ्लावर की फॉर्मेशन होती है। जिम्नोस्पर्म्स में हमने देखा कि उनके केस में कोन की फॉर्मेशन हो रही है, लेकिन इनमें क्या बन रहा है बेटा? फ्लावर बन रहा है। एक्चुअल में एंजियोस्पर्म जो वर्ड है ये दो वर्ड से मिलकर के बना है, एंजियो प्लस स्पर्मा। एंजियो का मतलब होता है कवर और स्पर्मा का मतलब होता है सीड्स। क्योंकि अगर आपको याद हो तो जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म को हमने स्पर्मेटोफाइटा डिवीजन में रखा था और हमने क्या कहा था, ये दोनों ही सीड प्रोड्यूसिंग प्लांट्स हैं। तो स्पर्मा वर्ड का मतलब ही क्या है? सीड्स होता है। लेकिन दोनों में सीड्स हैं तो एंजियोस्पर्म कैसे डिफर करते हैं कि इनके अंदर जो सीड्स होते हैं they are covered. Seeds कैसे होते हैं? कवर्ड होते हैं। और सीड्स कवर्ड किससे होते हैं? जब आप सीड बोल रहे हो तो आप फर्टिलाइजेशन के बाद की स्ट्रक्चर्स की बात कर रहे हो, तो आप क्या कहोगे? Seeds are present inside the fruit. Seed कहाँ प्रेजेंट होंगे? फ्रूट के अंदर। इसका मतलब सीड्स के बाहर किसकी कवरिंग है? फ्रूट की कवरिंग है, ठीक है। और अगर आप प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट की बात करो तो आपको पता है सीड किससे डेवलप होता है? ओव्यूल से। और फ्रूट किससे डेवलप होता है? ओवरी से। तो अगर या तो आप दोनों ही प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट बोलो या फिर दोनों ही पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट बोलो, तो इनके केस में ओव्यूल नेक्ड नहीं होता है, ओव्यूल भी कवर्ड होता है। और वो किससे कवर्ड होता है? ओवरी की वॉल से कवर्ड होता है। या फिर हम बोले कि इनके अंदर सीड्स कवर्ड होते हैं। सीड्स किससे कवर्ड होते हैं? They are present inside the fruit, ठीक है। तो मेन एंजियोस्पर्म पे आने से पहले थोड़ा सा हम इसका इंट्रोडक्टरी पार्ट कर लेते हैं कि एंजियोस्पर्म्स जो हैं इनकी लगभग लगभग two lakh seventy thousand species हमें मिलती हैं। इसकी डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है। कितनी डाइवर्सिटी है? Two lakh seventy thousand species इसकी एग्जिस्ट करती है।
लेकिन इनमें से ज़्यादातर जो स्पीसीज है वो है डाइकोट प्लांट की। डाइकोट की डाइवर्सिटी कितनी है? Two lakh twenty thousand species है डाइकोट प्लांट की, जबकि मोनोकॉट प्लांट जो है उनकी डाइवर्सिटी सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड स्पीसीज है। उनकी डाइवर्सिटी कितनी है? फिफ्टी थाउजेंड स्पीसीज है। एवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप बात करो तो सबसे पहले आपके एल्गी डेवलप हुए, एल्गी के बाद इवोल्व हुए आपके ब्रायोफाइट, ब्रायोफाइट्स के बाद इवोल्व हुए टेरिडोफाइट, टेरिडोफाइट, टेरिडोफाइट्स के बाद डेवलप हुए बेटा जिम्नोस्पर्म, और जिम्नोस्पर्म्स के बाद एवोल्यूशन हुआ किसका बेटा? एंजियोस्पर्म्स का। और एंजियोस्पर्म्स में भी डाइकोट पहले इवोल्व हुए और उसके बाद मोनोकॉट का एवोल्यूशन हुआ है। ये चीज ध्यान रखना, हमें लगता है कि डाइकोट ज्यादा कॉम्प्लेक्स है तो डाइकोट बाद में बने होंगे, नहीं, डाइकोट का एवोल्यूशन पहले हुआ है और मोनोकॉट का एवोल्यूशन क्या हुआ है बाद में। तो एंजियोस्पर्म्स आप क्या देख रहे हो कि ये रिसेंटली इवोल्व है। सबसे पहले तो एल्गी आए थे, ठीक है, तो एल्गी के बाद ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म, इस तरीके से इनका एवोल्यूशन हुआ है। तो इसका मतलब क्या है कि जो एंजियोस्पर्मिक प्लांट है दे आर रिसेंटली इवोल्व। ये तो क्या हुए हैं बेटा, अभी इवोल्व हुए। और दूसरा पॉइंट क्या आता है कि they are highly evolved. Highly क्यों? क्योंकि सबसे एडवांस इनमें क्या है, सबसे एडवांस है बेटा आपके। इसके बाद अगर हम बात करें फॉसिल्स की, अगर हम बात करें कि हमने कैसे स्टडी किया, तो फर्स्ट जो एंजियोस्पर्मिक फॉसिल हमें मिला, एंजियोस्पर्म का पहला फॉसिल, वो हमें किसका मिला? दो फॉसिल हमें मिले थे। एक फॉसिल था आर के फ्रुक्टस का, ये तो हमें मिला बेटा चाइना से। कहाँ से मिला? चाइना से। और दूसरा जो फॉसिल था वो था आर के एंथस का। बेटा अब काफी इंटरेस्टिंग पोर्शन शुरू हो जाएगा, ध्यान से देखना, बहुत इंटरेस्टिंग है, सीक्वेंस है। और क्योंकि ये सीक्वेंस आप पहले से पढ़ते आ रहे हो, जो आप प्लांट्स की बात करते आ रहे थे वो मोस्टली हम एंजियोस्पर्मिक प्लांट को ही स्टडी करते हैं, छोटी क्लासेस में आप पढ़ते आ रहे होगे, तो बड़ा मजेदार है, ध्यान से सुनना। तो आर के फ्रुक्टस का फॉसिल तो हमें मिला चाइना से और आर के एंथस का फॉसिल हमें मिला कनाडा से, ठीक है। तो ये तो फॉसिल की बात होगी। अब अगर हम बात करें इनकी अक्रेंस की, कि ये हम मिलेंगे कहाँ पे, तो एंजियोस्पर्मिक प्लांट आपको दोनों हैबिटेट में मिलेंगे, लैंड हैबिटेट पे भी मिलेंगे और पानी में भी मिलेंगे। पानी में कहाँ पे? सी के अंदर भी आपको मिलेंगे। ठीक है, लैंड हैबिटेट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ऑल एनवायरमेंटल कंडीशंस में आपको एंजियोस्पर्मिक प्लांट जो है वो देखने को मिलेंगे। It occur in all environment, सभी इन्वायरमेंट में। सभी इन्वायरमेंट में कैसे? Up to 6000 metre in Himalaya, Himalaya की 6000 मीटर हाइट पे भी आपको एंजियोस्पर्म्स मिल जाएंगे। हॉट स्प्रिंग रीजन्स में भी आपको एंजियोस्पर्म्स मिल जाएंगे। ये एक्सट्रीम हैबिटेट हम बता रहे हैं कि 6000 मीटर की हाइट पे भी आपको एंजियोस्पर्मिक प्लांट मिल जाएंगे, हॉट स्प्रिंग रीजन में भी एंजियोस्पर्मिक प्लांट मिल जाएंगे और इवन हॉट डेजर्ट एरियाज में भी आपको प्लांट मिल जाएंगे। नॉर्मल ऑप्टिमम रेंज में तो मिलते ही मिलते हैं, इसके अलावा एक्सट्रीम हैबिटेट में भी हमें देखने को मिलते हैं। सी की अगर हम बात करें तो हालांकि एंजियोस्पर्म ज्यादातर हमें लैंड पे ही पाए जाते हैं। सी जो है it is an exception. Sea habitat में एंजियोस्पर्म का मिलना वो एक एक्सेप्शन है। इसमें सिर्फ दो एंजियोस्पर्म हमारे पाए जाते हैं सी हैबिटेट में। कौन कौन से दो एंजियोस्पर्म? एक तो एग्जाम्पल आता है जूस्टेरा का, सी वीड भी इसको हम बोलते हैं। ट्वेल्थ क्लास में आपका रिप्रोडक्शन में, पॉलिनेशन में हम पढ़ेंगे इसको, जूस्टेरा। और दूसरे एग्जाम्पल आता है थैलेशिया। ये दो एंजियोस्पर्मिक प्लांट ऐसे हैं जो हमें सी हैबिटेट में पाए जाते हैं। ये एक्सेप्शंस में आते हैं, मोस्टली हमें कहाँ मिलेंगे? लैंड हैबिटेट पे मिलेंगे। ठीक है, तो ये तो था इनकी अकरेंस को लेकर के। अब हम बात कर लेते हैं इनके साइज को लेकर के कि इनका साइज क्या होता है। तो साइज भी इनका वेरी करता है। अगर हम बात करें स्मॉलेस्ट एंजियोस्पर्म की, तो जो स्मॉलेस्ट एंजियोस्पर्म होता है उसका नाम है बेटा वॉल्फिया। अगर आपसे कोई स्मॉलेस्ट एंजियोस्पर्म का नाम पूछ ले तो वो कौन है? वॉल्फिया। और वॉल्फिया की हाइट कितनी है? 0.1 सेंटीमीटर का ही होता है, मतलब बहुत छोटा होता है। और अगर हम लार्जेस्ट एंजियोस्पर्म की बात करें तो लार्जेस्ट एंजियोस्पर्म हमारा है यूकेलिप्टस रेगनेंस।
यूकेलिप्टस रेगनेंस। आप एक मिस्टेक करते हो बहुत बार, ध्यान देना, जब भी साइंटिफिक नेम यूज करते हो दोनों वर्ड को अलग-अलग अंडरलाइन करना होता है। डोमिनेंट जीनस के वर्ड को डोमिनेंट अल्फाबेट से स्टार्ट करना है और स्पीसीज के वर्ड को स्मॉल अल्फाबेट से स्टार्ट करना है। ये चीज ध्यान रखना। हालांकि सबसे लार्जेस्ट प्लांट तो कौन सा है? रेडवुड सिक्वोया, ये हम पहले पढ़ चुके हैं, एक सौ one hundred eleven point six metre height का होता है। लेकिन एंजियोस्पर्म में सबसे लार्जेस्ट कौन है? यूकेलिप्टस रेगनेंस। कौन सा है बेटा? यूकेलिप्टस रेगनेंस। अब हम बात कर लें इनकी बॉडी फॉर्म की, कि इनकी बॉडी कैसी होती है। तो बॉडी फॉर्म की अगर हम बात करें तो आपको एंजियोस्पर्म तीनों बॉडी फॉर्म में मिल जाएंगे। आपको हर्ब की फॉर्म में भी मिलेंगे, श्रब की फॉर्म में भी मिलेंगे और ट्री की फॉर्म में भी मिलेंगे। बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है एंजियोस्पर्म्स में। रूट्स की अगर हम बात करें तो रूट्स में भी हमें तीनों टाइप के रूट देखने को मिलेंगी। टैप रूट सिस्टम भी हमें देखने को मिलेगा, एडवेंटिशियस रूट सिस्टम भी हमें देखने को मिलेगा और फाइब्रस रूट सिस्टम भी देखने को मिलेगा। कुछ में टैप रूट सिस्टम होता है, कुछ में एडवेंटिशियस होता है, कुछ में फाइब्रस होता है। टैप रूट किसे कहते हैं बेटा? जो आपका एम्ब्रियो होता है उसमें जो रेडिकल पार्ट होता है, तो जो रूट रेडिकल से अराइज होती है, एम्ब्रियोनिक रेडिकल से अराइज होती है, उस रूट को हम क्या कहते हैं? टैप रूट। और जो रूट रेडिकल को छोड़कर किसी और पॉइंट से अराइज हो, जैसे कि स्टेम कटिंग से, लीफ के एजेस से, जो हमने वेजिटेटिव प्रोपगेशन में भी पढ़ा है, वो कैसी रूट्स होती हैं? एडवेंटिशियस रूट्स होती है। और फाइब्रस रूट जो होती है ना बेटा, ये अराइज तो उसी पॉइंट से होती है जहां पे टैप रूट होती है, रेडिकल पॉइंट से ही। लेकिन जो प्राइमरी रूट होती है they are short lived. Primary root कैसी होती है? Short lived. और जब प्राइमरी रूट विदर ऑफ हो जाती है तो उनके बाद उन्हीं की जगह पे क्या आ जाती है? Fibrous root. ये फाइबर की तरह लंबी लंबी एक ही ओरिजिन से कई सारी रूट्स अराइज होती है। इनको डिटेल में हम मॉर्फोलॉजी में डिस्कस करेंगे। स्टेम की अगर हम बात करें, क्योंकि ट्रू रूट स्टेम और लीफ प्रेजेंट है, तो रूट हमने देख लिया कैसी कैसी है। स्टेम, स्टेम जैसे रूट रेडिकल से अराइज हो रही थी, वैसे ही स्टेम किससे अराइज होगी? प्लूम्यूल से, अराइज फ्रॉम प्लूम्यूल।
ठीक है, स्टेम जो होंगी अंडरग्राउंड हो सकती है या अबव ग्राउंड हो सकती है, दोनों तरह की स्टेम हमें देखने को मिलेंगी, अंडरग्राउंड और above ground, may be branched और मे बी अनब्रांच्ड। ठीक है, हर तरीके की, अ, स्टेम यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। लीव्स की अगर हम बात करें तो लीफ इनके केस में कैसे होते हैं, सिंपल भी हो सकते हैं, मतलब लीफ का लैमिना लीफलेट में डिवाइडेड नहीं है, या हो सकता है कि लीफ कैसे हो जाए, कंपाउंड हो जाए। कैसे हो जाए बेटा, कंपाउंड। सिंपल लीफ भी हो सकते हैं और कंपाउंड लीफ भी हो सकते हैं। कैसे लीफ हो सकते हैं, मे बी लीफ आपके सिंपल हो या मे बी लीफ आपके कैसे हो, कंपाउंड हो। ठीक है, और एक चीज और ध्यान रखना, जो लीफ होता है, जैसे ये लीफ है, इसके एक्सिल पार्ट में एक बड अराइज होती है जिसको हम कहते हैं एक्सिलरी बड। जिसको हम क्या कहेंगे बेटा, एक्सिलरी बड। ठीक है, ठीक है, तो इस एक्सिलरी बड के पास पोटेंशियल है कि ये लेटरल ब्रांच में मॉडिफाई हो जाए। किसमें मॉडिफाई हो जाए, साइड ब्रांच बना ले। क्या बना ले, साइड ब्रांच बना ले। ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखना, ये चीज इसके रूट, स्टेम और लीफ के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हम बात करेंगे इसके वस्कुलर टिश्यूज के बारे में, क्योंकि ये सबसे एडवांस्ड प्लांट है, इनके अंदर वस्कुलर टिश्यू भी सबसे एडवांस्ड होंगे। अब वस्कुलर टिश्यू में क्या एडवांसमेंट आएगी, दो तरह के वस्कुलर टिश्यू हैं, जाइलम एंड फ्लोएम। एडवांसमेंट क्या आएगी, इसको हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। पहली एडवांसमेंट कि जाइलम के अंदर वेसल्स प्रेजेंट होंगी। ये इकलौते प्लांट है जिनके जाइलम में वेसल प्रेजेंट है। बाकी आपने टेरिडोफाइट और जिम्नोस्पर्म्स में क्या देखा था कि उनमें वेसल्स एब्सेंट होती है। फ्लोएम की अगर हम बात करें तो पहली बात तो फ्लोएम की जो सीव सेल्स होती हैं, they arrange one above the other and form sieve tube. इनके केस में लॉन्ग ट्यूबुलर स्ट्रक्चर बन जाती है जिसको हम कहते हैं सीव ट्यूब। और दूसरा एल्ब्यूमिनस सेल्स की जगह पे इनके अंदर होती है कंपेनियन सेल, क्योंकि सीव ट्यूब की जो सेल्स होती हैं वो मैच्योरिटी के बाद अपना न्यूक्लियस लॉस कर देती है, तो वो किसकी डायरेक्शन पे काम करेंगी, कंपेनियन सेल का न्यूक्लियस उसको कंट्रोल करेगा। ठीक, तो इकलौते प्लांट ऐसे हैं जिनमें कंपेनियन सेल है। जिम्नोस्पर्म और टेरिडोफाइट में कंपेनियन सेल की जगह पे एल्ब्यूमिनस सेल्स होती है। अब हम आते हैं लाइफ साइकिल को लेकर के।
लाइफ साइकिल बिल्कुल सिंपल है, अगर आपको समझ आ गया तो बहुत आसान है। कैसे? लाइफ साइकिल इनकी कैसी है? Diplontic life cycle. डिप्लॉन्टिक का मतलब क्या है? अपने लाइफ में सिर्फ कुछ सेल्स छोड़ दो जो हैप्लॉइड है, बाकी पूरा लाइफ टाइम किसमें बिताता है? डिप्लॉइड फेज में बिताता है। Very few cells are haploid, और उनको अगर हम छोड़ दें तो उनको छोड़कर सारी सेल्स डिप्लॉइड है। वेरी फ्यू बोला है बेटा मैंने, वन नहीं बोला है, ये चीज ध्यान रखना, एक सेल नहीं, very few cells are haploid, ठीक है। सम सेल्स आर हैप्लॉइड, लेकिन ज्यादातर सेल्स कैसी हैं? डिप्लॉइड है। अब क्योंकि इनकी लाइफ साइकिल डिप्लॉन्टिक है तो इनकी मेन प्लांट बॉडी कैसी होगी? स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी होगी। मेन प्लांट बॉडी कैसी होगी? स्पोरोफिटिक। और इनकी जो मेन प्लांट बॉडी होती है उसके ऊपर किसकी फॉर्मेशन होती है? फ्लावर। जैसे जिम्नोस्पर्म्स में फ्लावर की फॉर्मेशन, कोन की फॉर्मेशन हम दिखा रहे थे, उसी तरीके से एंजियोस्पर्म्स में क्या बनता है? फ्लावर। और फ्लावर किसका एग्रीगेट होता है? स्पोरोफिल का एग्रीगेट होता है, ठीक है, ध्यान देना, इनके लीव्स का एग्रीगेट होता है। फ्लावर को हम कहते हैं मॉडिफाइड शूट। ध्यान देना, फ्लावर को क्या कहा जाता है? Modified shoot. लाइफ साइकिल कैसे होती है? जैसे कि हम बात करेंगे कि इनका ये फ्लावर है, तो फ्लावर के अंदर क्या होंगे बेटा? माइक्रोस्पोरोफिल एंड मेगास्पोरोफिल। अगर फ्लावर बाइसेक्सुअल है तो एक ही फ्लावर में दोनों तरह के स्पोरोफिल प्रेजेंट होंगे। अब यहाँ पे टर्मिनोलॉजी थोड़ी सी अलग है। क्या? माइक्रोस्पोरोफिल को हम बोलेंगे स्टेमन और मेगास्पोरोफिल को हम बोलेंगे कार्पल। बस ये चीज आपको ध्यान रखना है। माइक्रोस्पोरोफिल को हम क्या बोलेंगे? स्टेमन, और मेगास्पोरोफिल को हम क्या बोलेंगे? कार्पल। ये टर्मिनोलॉजी आपको ध्यान रखनी है। बाकी आपको पता ही है स्पोरोफिल के ऊपर क्या डेवलप होगा? स्पोरेंजिया। अब माइक्रोस्पोरोफिल है तो क्या बनेगा? माइक्रोस्पोरेंजिया। ऐसे ही मेगास्पोरोफिल पे क्या बनेगा? मेगास्पोरेंजिया। अब इनकी भी टर्मिनोलॉजी आपको याद होनी चाहिए। माइक्रोस्पोरेंजिया को हम बोलेंगे पोलन सैक और मेगास्पोरेंजिया को हम बोलेंगे ओव्यूल। ठीक है, सीक्वेंस वही है, बस अदर टर्मिनोलॉजी आपको याद रखनी है। अब माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर क्या बनेगी? मदर सेल। तो यहाँ पे तो बनेगी माइक्रोस्पोर मदर सेल, या हम बोलेंगे उसको पोलन मदर सेल।
और यहाँ पे बनेगी मेगास्पोर मदर सेल। तो मदर सेल की प्लोइडी कैसी होगी? टू एन, क्योंकि मेन प्लांट बॉडी कैसी थी? स्पोरोफिटिक, और अभी तक मियोसिस नहीं हुआ है। फिर क्या होगा? इनमें मियोसिस होगा, इसमें भी मियोसिस होगा, और मियोसिस होगा तो ये क्या बनाएंगे बेटा? हैप्लॉइड स्पोर। मेल पार्ट तो बनाएगा माइक्रोस्पोर और फीमेल पार्ट बनाएगा मेगास्पोर। सीक्वेंस आपको मैं बता रही हूँ, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। मेल पार्ट ने माइक्रोस्पोर बना लिए, फीमेल पार्ट ने मेगास्पोर बना लिए। यहां तक का इवेंट हो चुका है। फिर क्या होगा? माइक्रोस्पोर जब जर्मिनेट करेंगे, माइक्रोस्पोर क्या करेंगे? जर्मिनेट करेंगे, तो वो क्या बनाएंगे बेटा? वो बनाएंगे मेल गैमेटोफाइट, मेल गैमेटोफाइट। अब यहां पर बात समझने की क्या है कि मेल गैमेटोफाइट हम किसको कह रहे हैं? पोलन ग्रेन को कह रहे हैं। और यहाँ पे मेगास्पोर जब जर्मिनेट करेगा तो वो बनाएगा फीमेल गैमेटोफाइट। क्या बनाएगा? Female gametophyte. और फीमेल गैमेटोफाइट को हम क्या बोलेंगे? एम्ब्रियो सैक। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। फिर क्या होगा? मेल गैमेटोफाइट में क्या बनेगा? मेल गैमेटोफाइट में बनेगा मेल गैमेट और फीमेल गैमेटोफाइट में बनेगा एग। फिर दोनों का क्या होगा? पहले पॉलिनेशन और फिर फर्टिलाइजेशन। पॉलिनेशन हुआ, फिर क्या होगा? फर्टिलाइजेशन। और अगर फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो क्या बन जाएगा? जाइगोट। और फिर जाइगोट किसमें मॉडिफाई हो जाएगा? एंडो, सॉरी, एम्ब्रियो में। अब एक चीज यहाँ पे, एक चीज और ध्यान रखने वाली बात है कि एंजियोस्पर्म्स में जो फर्टिलाइजेशन होता है ना, वो डबल फर्टिलाइजेशन होता है, जो यूनिक होता है। एक फर्टिलाइजेशन तो जाइगोट बनाएगा और दूसरा बनाएगा एंडोस्पर्म। और जब आपका एंडोस्पर्म बन जाता है तो उसके बाद जाइगोट एम्ब्रियो में मॉडिफाई हो जाएगा। और जब एम्ब्रियो बन जाता है तो ओव्यूल कन्वर्ट हो जाएगा सीड में और ओवरी कन्वर्ट हो जाती है फ्रूट में।
और फिर से आपका स्पोरोफिटिक फेज स्टार्ट हो गया है यहाँ से। तो इस तरीके से इनकी लाइफ साइकिल क्या होती रहती है बेटा, चेंज होती रहती है। ठीक है, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन है। पहले स्पोरोफिटिक फेज से शुरुआत होती है, फिर गैमेटोफिटिक फेज पे जाता है, फिर वापस स्पोरोफिटिक फेज को शुरू कर देते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से इनकी साइकिल क्या होती रहती है, रिपीट होती रहती है। अब हम सबसे पहले इन सभी इवेंट्स को हमें डिटेल में पढ़ना है। किसमें पढ़ना है? डिटेल में। ठीक है, तो वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।